अच्छा जी आज की वीडियो में मैं आप लोगे साथ एक बहुत ही जबर्दस्त हैक शेयर करने लगी हूं पुछा सारी लड़कियों को मसला रहता है कि आप ही हमसे कट क्रिस नहीं होता या दोनों आंखों पर सेम नहीं होता तो इसके लिए आप लोगों ने क्या ट्रिक पाकिस्ता ने इतनी तरकी कर लिया कि आपको मार्केट में एजीली हर चीज मिल जाती है यह मुझे अलफटा नहीं सोरी अलफटा नहीं रूप सिंग हार पर मैं तोड़ से शॉपिंग करने के लिए और यह मुझे तक्रीवर्टी प्लस शील्ड्स हैं और इस तरह से आराम स चिपक जाती है यह बैसिकली ज्यादा जो प्रोफेशनल मेकप करने के लिए जैसे ब्राइडल मेकप में काफी गलीटरी मेकप होता है तो उसमें काफी जो है फाल आउट होता है फेस खराब हो रहा होता है तो यह आराम से नीचे लगा सकते हैं आपको आउटर एज भी मिल सबसे पहले तो जनाम मैंने लगा लिए है और आज मैं आपके साथ ब्राइडल ग्लीटरी कोपर ग्लीटरी बहुत ही हैवी ग्लैम जो आपके साथ शेयर करोंगी आई मेकप ठीक है और जिसका बेस मेकप है क्योंके टुटोरियल बहुत जादा लंब हो गया था वह मैं और इसमें जो सबसे बड़े साइस का ब्रेशन है इसके मैंने यह सोफ्ट सा कलर जो है पिक किया है और यहां पर आपने कोई भी कंसीलर ले लेना है जो काफी थिक कंसिस्टेंसी में हो ताकि आपका आई मेकप बहुत ही जादा अबर कर आए मैं यहां पर काशी इसका कंसील अबर से लेख सकती हो जो लाहूर में ऑपन होगा है ठीक है मैंने पूरी लेट्स पे जब जनाब लगा दिया है और यहां पर मैं एक ब्यूटी ब्लेंडर के मद़से इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड आउट कर रही हो देखें कितना नाइसली ब्लेंड हो गया है और कव कोई भी लाइन नहीं पड़ेंगी हमारा काम अराम से हो जाएगा ठीक है अब मैंने वही वाला ट्रांजिशन शेड लिया था और सबसे बड़े ब्रिश लिया है आउटर पार्ट से मैंने जनाब अपलाई करना शुरू किया है साथ साथ मैं इसकी ब्लेंडिंग करती जा र क्योंकि यह लाइट कलर इसलिए लगाया है जब इसके बाद हम डार्क कलर लगाएंगे ना तो इसकी डेप्थ बहुत अच्छी आएगी और उसकी ब्लेंडिंग बड़ी उठकर आएगी तो सबसे पहले लाइट कलर यूस का जरूर किया करें ठीक है क्योंकि लाइट से डा लिया है वह सेम उसी जगह पर रखका लगा रही हूं लेकिन आपने कोशिश करने इसको थोड़ा सा कम लेना है और थोड़ा से नीचे की तरफ रखना है कि जो हमने नीचे बला पहले आईशेडो लगाया है उसके साथ मिलके इसकी ब्लेंडिंग इसकी मर्जिंग बहुत अ आईशेडो कर्लर जो है यह मेरे पास एमरीज का है ठीक है आप किसी लोकल भी ले सकते हैं मार्केट मेरे सो डेट सो का अराम से मिल जाता है यहां पर करने के लिए कंसीलर आप यूज किया करो वह क्रीम बेस थिक कंसीलर नहीं करना आपने लिक्विड हलका जिसकी कंसिस्ट कर दिया है और दोनों आइस पे एकदम बैलंस रहेगा आपको एक मार्जन लाइन मिल गई है अब जनाब आपने एक फ्लैट ब्रिश लेने है और हलका सा कंसीलर रोड लेकर अपनी क्रीस को भी नीच कर लेने है और अपनी पूरी लिड पे लगा देने है अब देखे आइस कितनी बड़ी बड़ी और खुबसूरत लग अगर आपके चोटी है हुड़ है हुड नीचे किरावए है आपकी नैचेल कट-क्रीस लाइन नहीं है तो आप इस तरह से कट-क्रीस ज़रूर बनाना आपके आंगेए बहुत प्यारा लगेगा और ब्राइडल मेकप में यह ब लेकिन कोई टेंशन नहीं है लेकिन इस तरह के आप्लिकेटर मार्केट में एजी ली मिल जाते हैं आपका प्रोफेशनल निजम दिखना चाहिए ठीक है क्योंकि हमने क्रीस कट की हुई है तो तरह नीड सा लुक रहेगा दोनों आइस पे पहले मैं यह मैं अच्छे तरीके से अप्लाइ कर दूँगी और एक और बात बताते ही चलूँ कि क्या फाइदा होगा कि लिक्विड जो हमने कंसीलर लगाया था उसको पाउडर से नहीं सेट करना उस पर डिरेक्ट जब हम मेटलिक शेड लगाएंगे तो वह अच्छे से स्टक हो जाएगा आप देखना कि वह लाइनर लगाने में बहुत मसला रहता है तो फिर देखना कि आपके लिए लाइनर लगाना कितना ज्यादा हीजी हो जाएगा अभी यहां पर आपके साथ ग्लीटर शेयर करने लगी हूँ और आपको ब्रिशिस चाहिए दो तरह के ठीक है एक आपने ग्लू लगाने के इसके लावा जो में ग्लीटर हैं बहुत ही खुबसूरत यह रिवाज कर यूज कर रही हूँ को पर ग्लीटरी आप इसकी शाइन देखना जब मैं इसको लगाऊंगी और यह थोड़े से रदा एक्सपेंसिव हैं अगर लोकल मार्केट में कोई भी अफोडेबल ग्लीटर आपको मिलें आप वह भी लगा सकते हो ठीक है यहां पर क्राइलोन का सीलर मैंने ब्रिशिस देखे मैंने काशिस के लिए थे दोनों फ्लाइट और थोड़ से फलफी फलफी हैं लेकिन आगे से ब्रिसल्स इनके फलफी हैं बिल्कुल एकदम फ्लाइट ब्रिश आपने नही इसकी स्मेल थोड़ी सी इसकी हवा टाइप भी चली जाती है मतलब ना जैसे कोई क्रीब से चीज क्यूंकि आपको पता है बहुत ही संसिटिव होती है तो आपने आइस बिल्कुल क्लोज रखवानी है और इसके ओपर यह देखे मैंने ग्लीटर लगा दिया इतना ओमाइग जो है वीडियो शूट करके आपके साथ शेयर कर पाऊं लेगिनी ग्लीटर बहुत रियल में ज्यादा प्यारे लग रहे थे अच्छा यहां पर जनाब मैंने इनर कॉर्णर को हाइलेट कर लिया है अच्छा जी क्राइलोन का सेम सीलर यूज करते हैं मैं क्राइलोन का ही जल और लिएजल केक लाइनर कर अब इसमें को मिक्सिंग करूं इस से यह वाटर प्रूफ बन जायागा अगर पानि यूज करते हो दो बिल्कूल भी वाटर प्रूरूफ नहीं बनता और वह अठीले गा अब सीलर झीलर का लगा रही है कि मेरे पास उलेडी लाइन थी मैंने견 और बाद में इसको मैं वापस लिड की तरफ अच्छे से मैच कर दूंगी और मैं दोनों आइस पर आपको बना कर यहां पर दिखा रही हूँ ठीक है मैं इंशालों एक दिन किसी और वीडियो में बिल्कल करीब करके आपको एजी मैथर्ट से भी लाइनर लगाना सिखा दूंगी आपको थोड़ी सी प्रक्टिस करने की जरूरत है ठीक है और मेरे पास जो है मैंने आमना का जिनका यह मैंने मेक अप किया है यह मेरी मेक अप स्टूडन्ट है आपने करना हो तो आप मेज़े जुआइन कर सकते हो अच्छा जी मेरे लाइनर लगिया था मसकारा हमने लगा दिया इसके बाद लेशिस जो है मैं इस सीजन के सारी ब्रेट्स को रेकमेंड करूंगी कि आप काशिस की 3D लेशिस बाई कर सकते हो अराम से अपने बिग डे के लिए जो स्पेशली बराद लेए और सेकंड दे के लिए मैं आपको एमरेज की करूंगी रेकमेंड क्योंकि आपको बराद का जो मेकप थोड़ा सा हैवी अगर लेशिस लगा लेते हो अगर मेकप लाइट भी किया हो तो वह बहुत ही खुबसुरत लगता है यहां पर मैंने लेशिस ड्रक के पहले देखी थी के वह आया उनके साइज लेंथ पूरा है और आप यही कोशिश करना के पूरी लेशिस ही अपने क्लाइट को लगा हो ताकि आपकी आँख थोड़ी सी लंबी बड़ी दिखे काटने की जरूरत नहीं है ब्राइडल में यहां पर मैंने ग्लू लगा लिया है स्वीट अच्च का और अच्छे तरीके से सेंटर से टक किया है और आउटर इनर पार्ट को भी मैंने दोनों आइस पे लगा दी है 30-40 सेकंड मैंने वेट कर लिया था ताकि ग्लू थोड़ी सी ड्राइ हो जाए और क्लाइंट को बोलने कि आँख आपने बार बार नहीं खोलनी नहीं तो जो लेशियस है वो मिस प्लेस हो जाती है अच्छे से स्टक नहीं हो पाती है फिर क्यों था कि इनर कॉर्नर उनका मैंने वो इच्रावली शॉप से लिया था और उनके लॉट के माल में इंपोर्टेड है यह एक लिटर और यह बहुत ही कम मिकदार में है और यह मैं ब्राव बोन को हाइलेट करने के लिए यूस कर रही हूं जिसका रिजल्ट कैमरे पर तो बिल्कुल नजर नहीं आरा लेक इतनी देर से आई मेकप कोई समझ महीं नहीं आ रहा और यह जब मैंने बेस कैसे अपलाई किया है आप लोगों को फुल कवरेज जो है ब्राइडल बेस कैसे बनानी है इसका अलहदा से मैंने टुटोरियल शेयर किया है स्पेशली एकनी प्रॉन स्कीन पर आपने कैसे बनान होती है अपनी ब्राउस को फिल करने के लिए और सबसे लास्ट में मैं आई मेकप को कम्प्लीट करने के लिए यहां पे हैंग फेंग का चोटा से गलीटर यूज किया है और यह बिल्कुल डिफरेंट से कलर के ना मैंने गोल्डन लिया ना मैंने सेलवर लिया है अगर आप पर इसको एडिट करने में लेकिन उतने मज़े की क्वालिटी नहीं आई जितनी आनी चाहिए थी यहाला पाक मदद कर दें मैं कुई अच्छे तरीके से आप लोग के साथ टुटोरियल सेयर कर पाऊं अच्छा जी यहां पर मेरा मेरा फाइनल मेकप लुक हो गया है बाकी क सेकंड ओप्शन में वीडियो में जाओगे ना तो लाइन वाइस आपको मेरी सारी वीडियो मिल जाएंगे ठीक है इसके लवा व्लॉग्स आप मुझे जरूर सब्सक्राइब कर लेना भी मैं भी हैंड इस सीन और अपना डेली बीजी रूटीन आप लोग के साथ और इसके मैंने पानी भी नहीं पिया मैं सुबा उटते ही सबसे पहले वाइस ओवर कर रही हूं बच्चे को स्कूल भेजने के बाग तो यह लेशी को देखें कितनी नैश्रल और कितनी खुबसूरत लग रही हैं कितनी इससे आई मेकप जो है और भी ज़दा अट्रेक्टिव लगन खिर 높 जजी बढा सकतioneशonde के लोओेएव धी ज़दाक्षी लगना ओट मेकप ज़ेमाँ लेएव नव लेतले के वेक्शिष बढास प्रचके को सबसे आज़ को वे वेखें का विए मैजये को सबस्तों प्रचके को सबस्तों।